हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी ग्रुप एजुकेशन में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ राज्य के नवीनतम जिलों की स्थिति और विस्तार देखेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य में पूर्व में जिलों की संख्या 28 थी और पाँच नए जिलों के गठन के बाद वर्तमान में छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या 33 है। अगर हम क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो छत्तीसगढ़ में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है कोरबा। वहीं क्षेत्रफल की दृष्टि से वर्तमान में सबसे छोटा जिला है भरतपुर, मनेंद्रगढ़, चिरमिरी। इसी प्रकार नवीन जिलों के गठन के पश्चात भूआवेष्टित जिलों की संख्या 11 हो गई है, जबकि सीमा से लगे हुए जिलों की संख्या है 22। ऐसे जिले जो किसी अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श करते हैं उनकी संख्या 22 है, जबकि भूआवेष्टित जिले अर्थात ऐसे जिले जो किसी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं उनकी संख्या है 11। चलिए देखते हैं। सबसे पहला है दंतेवाड़ा, यहाँ पर आप उसकी स्थिति देख सकते हो। दंतेवाड़ा के बाद है बालोद, बालोद के बाद है दुर्ग, रायपुर, बेमेतरा, बलौदाबाजार, जांजगीर चांपा, रायपुर, कोरबा और सरगुजा। इसके अलावा सक्ती जो नवीन जिले के रूप में गठन हुआ वह भी भूआवेष्टित जिला है। इस प्रकार छत्तीसगढ़ राज्य में भूआवेष्टित जिलों की संख्या 11 है और ऐसे जिले जो किसी अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श करते हैं उनकी संख्या है 22। चलिए देखते हैं। सबसे पहला हम उत्तरी क्षेत्र में स्थित जिलों को देखते हैं। पहला है मनेंद्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर। मनेंद्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर के अगर मातृ जिले की बात करें तो यह कोरिया जिले से अलग होकर अस्तित्व में आया, जो कि उसके पूर्व में स्थित है। अगर हम इसके दक्षिणी जिलों की बात करें तो दक्षिण जिला में यहाँ पर आप देख सकते हैं कोरबा और इसी प्रकार दक्षिण पश्चिम में स्थित है गौरेला पेंड्रा मरवाही। पश्चिम और दक्षिण दिशा में मध्य प्रदेश राज्य की सीमा को स्पर्श करता है। इसके बाद अगला जिला है खैरागढ़ छुईखदान गंडई, जो कि राजनांदगांव जिले से अलग होकर अस्तित्व में आया। राजनांदगांव जिला इसके दक्षिण में स्थित है, वहीं इसके उत्तर में कवर्धा जिला स्थित है। अगर हम पश्चिम की बात करें तो पश्चिम में यह मध्य प्रदेश सीमा को स्पर्श करता है, वहीं पूर्व में यह बेमेतरा दुर्ग की सीमा को स्पर्श करता है। इसके बाद अगला जिला है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, जो कि राजनांदगांव जिले से अलग होकर अस्तित्व में आया। इसके पश्चिम में महाराष्ट्र स्थित है। इसके पूर्व में अगर आप देखोगे तो बालोद जिला स्थित है। इसके दक्षिण में कांकेर जिला और इसके उत्तर में राजनांदगांव जिला स्थित है, जो उसका मातृ जिला है। इसके बाद अगला है सक्ती जिला। सक्ती जिला जांजगीर चांपा जिले से अलग होकर अस्तित्व में आया। अगर हम इसके पूर्वी जिले की बात करें तो पूर्व में रायगढ़ जिला स्थित है, जबकि इसके दक्षिण में नवीन जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़ स्थित है। इसके उत्तर की बात करें तो उत्तर में स्थित है कोरबा और इसके पश्चिम की बात करें तो पश्चिम में स्थित है जांजगीर चांपा, जो उसका मातृ जिला है।
इसके बाद अगला आता है सारंगढ़ बिलाईगढ़, जो कि रायगढ़ और बलौदाबाजार जिले का कुछ हिस्सा लेकर इसे बनाया गया है। अगर इसके क्षेत्र की बात करें तो इसके पूर्व में स्थित है उड़ीसा, इसके पश्चिम में स्थित है बलौदाबाजार, इसके दक्षिण में स्थित है महासमुंद और इसके उत्तरी क्षेत्र की बात करें तो उत्तरी क्षेत्र में नवीन जिला सक्ती आता है और इसके अलावा जांजगीर चांपा जिले को भी यह स्पर्श करती है। रायगढ़ जिले का कुछ हिस्सा भी इसको स्पर्श करता है। तो इस प्रकार यह नवीन जिले के रूप में अस्तित्व में आया। तो ये हुआ नवीन जिलों की स्थिति और विस्तार। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही ऐसे और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।